Hello everyone, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में synthetic polymers के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो synthetic polymers क्या होते हैं इसको समझने से पहले पॉलीमर्स क्या होता है ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। सो पॉलीमर्स दो शब्दों से मिलकर बना है, पॉली एंड मर्स। ठीक है, जहां पे पॉली का अर्थ होता है मैनी एंड मर्स का अर्थ होता है यूनिट। तो जहां पे बहुत सारे यूनिट्स आपस में मिले हों तो जो प्रोडक्ट बनता है उसी को पॉलीमर्स कहा जाता है। ठीक है, जैसे कि ये एक पर्टिकुलर यूनिट है, अब इसी प्रकार के बहुत सारे यूनिट्स जब आपस में कोवलेंट बॉन्ड के द्वारा जुड़ते हैं तो वो जो प्रोडक्ट बनता है उसी को कहा जाता है पॉलीमर्स। ठीक है, तो ये जो एक यूनिट होगा इसको कहा जाएगा मोनोमर्स। ठीक है, यहाँ पे यूनिट जो होता है इसको हम यहाँ पे जो एक यूनिट होगा उसको कहा जाता है मोनोमर्स। ठीक है, मतलब कि बहुत सारे मोनोमर्स अथवा बहुत सारे यूनिट्स जब आपस में रासायनिक प्रतिक्रियाओं के द्वारा कोवलेंट बॉन्ड के द्वारा जुड़ते हैं तो जब दो प्रोडक्ट प्राप्त होता है उस प्रोडक्ट को कहा जाता है पॉलीमर्स। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, इसके नाम से ही स्पष्ट है, पॉली मतलब बहुत सारे, मर्स मतलब यूनिट। जब बहुत सारे यूनिट आपस में जुड़ जाते हैं तो जो प्रोडक्ट होता है उसी को कहा जाता है पॉलीमर्स। ठीक है, एंड यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आपको ये समझना है कि ये जो एक यूनिट है इसका जो कैरेक्टरिस्टिक होगा, इसका जो प्रॉपर्टी होगा वो डिफरेंट होगा। एंड जब ये आपस, ये बहुत सारे यूनिट आपस में जुड़ जाएंगे तो इनका जो प्रॉपर्टी होगा जुड़ने के बाद वो डिफरेंट हो जाता है। ठीक है, अब ये जो मोनोमर्स होते हैं सेम प्रकार के भी मोनोमर्स आपस में जुड़कर पॉलीमर्स बना सकते हैं एंड डिफरेंट प्रकार के मोनोमर्स भी हो सकते हैं। ठीक है, अलग अलग मोनोमर्स भी होंगे जिससे फिर पॉलीमर्स बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पे एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट समझना है कि इसका जो लक्षण होगा, जो कैरेक्टरिस्टिक होगा, प्रॉपर्टीज होगा एक, एक यूनिट का, जब इसी प्रकार के बहुत सारे यूनिट्स आपस में जुड़ जाएंगे, ठीक है, तो उनका जो प्रॉपर्टीज होगा वो डिफरेंट हो जाएगा। जैसे कोई एक इंसान अकेला है तो उसका जो है अलग गुण है, लेकिन वो जब एक ग्रुप में जुड़ जाएगा तो उसका गुण जो है वो अलग हो जाएगा। इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। ठीक है, तो उसी प्रकार यही कॉन्सेप्ट है। मोनोमर्स जब अकेला होगा तो उसका अलग प्रॉपर्टी होगा एंड जब वो आपस में जुड़कर पॉलीमर्स बना लेंगे तो उसका प्रॉपर्टी अलग हो जाएगा। ठीक है, अब ये जो पॉलीमर्स होते हैं दो प्रकार के होंगे, एक तो नेचुरल पॉलीमर होता है, एक सिंथेटिक पॉलीमर होता है। नेचुरल पॉलीमर मतलब नाम से ही स्पष्ट है, नेचुरल मतलब कि जो हमको प्रकृति से प्राप्त होता है उसको नेचुरल पॉलीमर्स कहा जाता है। एंड synthetic polymers मतलब जिसको लेबोरेटरी में मनुष्य के द्वारा बनाया जाता है उसको जो है मैन मेड या फिर synthetic polymers कहा जाता है। ठीक है, अब synthetic polymers का अगर हम बेसिक इंट्रोडक्शन लिखना चाहें, बेसिकली ये नोट्स मैं आपको आपके थ्योरी एग्जाम के प्रॉपर पर्सपेक्टिव से प्रोवाइड कर रहा हूं, तो आप इसको जो है लिख सकते हैं अपने एग्जाम में। तो इसको इंट्रो में कैसे लिखेंगे, synthetic polymers are man made large molecule created by chemically bonding together many small unit called monomers. They are widely used in various industry due to their versatility strength and durability. ठीक है, तो ये इसका इंट्रोडक्शन है। ठीक है, क्या है ये मैन मेड होते हैं synthetic polymers. ठीक है, ये लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि बहुत छोटे छोटे यूनिट्स जिसे मोनोमर्स कहा जाता है उनको जो है उनको केमिकल बॉन्ड के द्वारा एक बांधा जाता है, जिससे हमको पॉलीमर्स प्राप्त होता है। ठीक है, केमिकली बॉन्डिंग मतलब इसमें मेनली कोवलेंट बॉन्ड ही होता है। ठीक है, दो मोनोमर्स आपस में कोवलेंट बॉन्ड के द्वारा ही जुड़ते हैं और पॉलीमर्स बनाते हैं। ठीक है, इसको बहुत सारे इंडस्ट्री में जो है इसके गुण के कारण इसको यूज किया जाता है। अब यहाँ पे synthetic polymers और नेचुरल पॉलीमर्स की एग्जांपल अगर हम देखें तो नेचुरल पॉलीमर्स में आपका हो जाएगा cellulose, starch, DNA, protein, silk, ये सभी जो होते हैं नेचुरल पॉलीमर्स के एग्जांपल हैं। लेकिन आज हम यहाँ पे synthetic polymers के बारे में पढ़ रहे हैं, तो synthetic polymers के एग्जांपल है प्लास्टिक्स, नायलॉन और टेफ्लॉन, बैकलाइट्स। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। तो आज हम इस पर्टिकुलर वीडियो में जो प्लास्टिक्स है उसके टाइप्स के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है, जो हम प्लास्टिक यूज करते हैं डेली लाइफ में वो एक ही प्रकार के पॉलीमर्स नहीं होते हैं, एक ही प्रकार के synthetic polymers नहीं होते हैं, बल्कि बहुत प्रकार के जो है प्लास्टिक्स होते हैं। तो उसके टाइप्स को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जो synthetic polymers हैं उसको डिस्कस डिस्कस करेंगे। आगे आने वाले वीडियोस में हम नायलॉन, टेफ्लॉन, बैकेलाइट इनको इंडिविजुअल वीडियोस में समझेंगे। ठीक है, तो आज हम इस वीडियो में प्लास्टिक्स के पॉलीमर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो जिसमें पहला है polyethylene. ठीक है, इसे पीई के द्वारा भी दर्शाया जाता है। So polyethylene is a synthetic polymer made from the polymerization of ethylene. ठीक है, इथाइलिन C two H four. अब यहाँ पे polymerization एक नया शब्द आपको दिख रहा होगा। ठीक है, वही कॉन्सेप्ट है, जब मोनोमर्स आपस में जुड़ते हैं, ठीक है, और पॉलीमर्स बनाते हैं, तो ये जो पूरा प्रोसेस होता है इसको ही polymerization कहा जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे जो polyethylene होगा ये एक synthetic polymers है। ठीक है, तो इसका जो मोनोमर्स है, polyethylene एक synthetic polymers है। अब इसके जो मोनोमर्स हैं जिससे जिससे ये बना हुआ है polyethylene, वो क्या है, इथिलीन है। ठीक है, सी टू एच फोर ये जो है, जब ये ये मोनोमर्स हैं, ठीक है, ये जब बहुत सारे आपस में जुड़ेंगे तो polyethylene प्राप्त होता है। ठीक है, समझ में आ गया। polyethylene एक सिंथेटिक पॉलीमर है जिसका जो जिसका जो मोनोमर्स होता है वो इथिलीन होता है। इसके नाम में ही छुपा है इथिलीन। ठीक है, इथिलीन और पॉली मतलब बहुत सारे इथिलीन जुड़े तो ये हमारा polyethylene बन गया। It is a thermoplastic material. Thermoplastic material मतलब क्या होता है, ठीक है, ये भी सिंपल टर्म है। थर्मोप्लास्टिक मटेरियल मतलब कि मोल्डेबल। ठीक है, मोल्डेबल मतलब जैसे कि अगर हम लोहे को कोई शेप देना होगा, ठीक है, लोहार के पास जाएंगे तो क्या करता है, लोहा को पहले गर्म करता है, उसके बाद फिर उसको अपने मनचाहा शेप में देता है, फिर ठंडा कर देता है, फिर वो जो लोहा है उसी जिस शेप में उसको दिया गया रहता है उसी शेप में वो रह जाता है। ठीक है, तो उसी प्रकार ये polyethylene भी थर्मोप्लास्टिक मटेरियल है, मतलब इसको गर्म करेंगे और उसके बाद इसको मनचाहा जो है हम मनचाहा रूप में ढाल सकते हैं। ठीक है, अगर हमको कुछ भी बनाना हो तो ये मोल्डेबल होता है। उसके बाद उसको फिर ठंडा कर देंगे तो फिर वो ठंडा करेंगे तो फिर उसी रूप में ठोस हो जाएगा, ठीक है। मतलब थर्मोप्लास्टिक मटेरियल, मतलब इसको हम अपने मनचाहा रूप में इसको ढाल सकते हैं गर्म करके। It is commonly found in product such as plastic bags, bottle, container, pipes, various household goods, ठीक है। जो हम घर में यूज करते हैं normal plastic bags, bottle, container, ये सभी जो है polyethylene प्लास्टिक्स होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर भी आप बना सकते हैं। ये बेसिकली ये थ्योरी एग्जाम्स के लिए है, तो थ्योरी एग्जाम में अगर आपको लिखना है, अगर आपको आंसर अपना अच्छा दिखाना है तो उसमें स्ट्रक्चर वगैरह बनाएंगे तो बहुत अच्छा रहता है, ठीक है। तो ये इथिलीन का है, सिंपल सा है, इथिलीन का ये एक यूनिट है, ठीक है। polymerization के बाद बहुत सारे यूनिट्स आपस में जुड़े तो ये polyethylene बन गया, ठीक है, ये सिंपल हो गया। सेकंड जो टाइप है वो है पॉलीप्रोपिलीन, ठीक है। इसके नाम से भी स्पष्ट है, प्रोपिलीन मतलब कि प्रोपिलीन जो है इसका मोनोमर है, बहुत सारे प्रोपिलीन यूनिट आपस में जुड़कर पॉलीप्रोपिलीन बनाते हैं, ठीक है। इसे पीपी के द्वारा दर्शाया जाता है। So it is a thermoplastic polymer made from the polymerization of propylene C three H six, ये फॉर्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। And used in textile, automotive parts, reusable container, laboratory equipment and medical devices. तो ये सिंपल सा इसका इंट्रोडक्शन है, इसका यूजेस है। तो ये ये भी जो है एक थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर है, मतलब ये भी मोल्डेबल है, इसको भी मनचाहा रूप दिया जा सकता है। इसका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है, ठीक है, जिससे हम इसको गर्म करते हैं, वो 160 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होता है, जो polyethylene उसकी तुलना में बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है polyethylene की तुलना में थोड़ा ज्यादा होता है। ये low density and light weight होता है, इसकी तुलना में ये अच्छा है क्योंकि ये लाइट वेट होता है, ठीक है। तो इसको किसके लिए यूज किया जाता है, इसको बेसिकली टेक्सटाइल में जैसे कारपेट्स बनाने के लिए, ऑटोमोटिव पार्ट्स मतलब जैसे कि बम्पर्स, डैशबोर्ड्स, बैटरी केस, ये सब बनाने के लिए यूज किया जाता है। इसके अलावा मेडिकल डिवाइसेस जैसे कि सीरीज वगैरह यूज बनाने में एंड फर्नीचर, टॉयस, ये सब बनाने में पॉलीप्रोपिलीन का यूज किया जाता है, ठीक है। अब इसकी स्ट्रक्चर अगर हम देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पॉलीप्रोपिलीन प्लास्टिक्स है, तो ये जो है एक यूनिट है, मोनोमर्स है प्रोपिलीन, इसका polymerization हुआ, आपस में जुड़े तो ये पॉलीप्रोपिलीन बन गया, ठीक है, पॉलीमर्स। अब ये ये वाला ही आप देख सकते हैं, यहाँ पे एन मतलब नंबर्स ऑफ, बहुत सारे नंबर्स ऑफ आपस में इस प्रकार से जुड़ेंगे, ठीक है, तो हमारा पॉली पॉलीप्रोपिलीन बनेगा। अब थर्ड टाइप है polyvinyl chloride, पीवीसी, ये आपने सुना होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, पीवीसी के नाम से भी पूछा जाता है। तो पीवीसी का फुल फॉर्म होता है polyvinyl chloride, जो एक टाइप का synthetic polymers है। So polyvinyl chloride is a synthetic plastic polymer made from the polymerization of vinyl chloride monomers, ठीक है। ये C H two double bond C S C L vinyl chloride, ठीक है, इसका क्या है, मोनोमर्स होता है जो आपस में जुड़ के ये polyvinyl chloride बनाते हैं। It is one of the most widely produced and used plastic globally due to its versatility, durability and relatively low cost, ठीक है। अब ये जो पीवीसी होता है इसका बेसिकली ये बहुत ज्यादा यूज किया जाता है ग्लोबली, क्योंकि ये जो है थोड़ा लो कॉस्ट होता है, ठीक है, उन दोनों की तुलना में ये थोड़ा लो कॉस्ट होगा, तो इसको बहुत ज्यादा यूज किया जाता है। And PVC can be produce in two main form, दो मेन फॉर्म में इसको प्रोड्यूस किया जाता है, एक तो रिजिड पीवीसी एंड एक फ्लेक्सिबल पीवीसी, ठीक है, एक कठोर वाला पीवीसी और एक फ्लेक्सिबल, ठीक है, नॉर्मल जो है पीवीसी, दो इसके टाइप होते हैं, ये आपको ध्यान रखना होगा।
बाकी नॉर्मल है, वही पॉइंट है, आप लिख सकते हैं। ये मतलब बेसिक इंट्रोडक्शन है कि polyvinyl chloride एक सिंथेटिक प्लास्टिक पॉलीमर है और ये जो है इसका मोनोमर होता है विनाइल क्लोराइड, ठीक है। अब इसका स्ट्रक्चर में आप बना सकते हैं विनाइल क्लोराइड, इस प्रकार इसका एडिशन polymerization होगा, बहुत सारे यूनिट इस प्रकार से जुड़ेंगे तो ये polyvinyl chloride हमारा बन जाएगा, ठीक है। इसका मेनली यूज होता है कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स बनाने में, ठीक है, मेडिसिन डिवाइस, इलेक्ट्रिकल इंसुलेशन, ये सब में जो है बहुत यूज किया जाता है polyvinyl chloride का। तो ये हो गया बेसिक कॉन्सेप्ट, ठीक है। अब हमने तीन मेन टाइप है ये, उसके अलावा और भी बहुत टाइप के synthetic polymers हैं जिसमें आपका पॉलीस्ट्रीन होगा। ये पॉलीस्ट्रीन जो है इसको foam packaging, insulation and disposable cutlery बनाने के लिए यूज किया जाता है। कटलरी मतलब जो चम्मच वगैरह जो डिस्पोजेबल होंगे। एंड पॉलीएस्टर, ठीक है, पीईटी, नाइलॉन, एक्रिलिक, ये सब भी बहुत सारे सिंथेटिक पॉलीमर हैं, लेकिन ये मेन है, ठीक है। आपको टू मार्क्स में कभी कभी पूछ लिया जाएगा कि polyvinyl chloride क्या है, पीवीसी, तो आप ये स्ट्रक्चर बना देंगे एंड बेसिक लिख देंगे तो भी इनफ रहेगा। तो ये जो है हमने synthetic polymers का एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट समझा, ठीक है, synthetic polymers क्या होता है और प्लास्टिक synthetic polymers के बारे में डिस्कस किया। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा एंड ये नोट्स आपके एग्जाम प्रिपरेशंस के लिए हेल्पफुल रहे होंगे। सो आगे की वीडियोस देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you so much for watching.